हेलो फ्रेंड्स, हमने अपनी लास्ट वीडियो में अभी तक ये पढ़ रहे थे हम कि स्वतंत्रता से पहले शिक्षा का क्या हाल था भारत में। आज की वीडियो से हम ये पढ़ेंगे कि स्वतंत्रता जब हमें मिल गई उसके बाद शिक्षा का क्या हाल था भारत में। ठीक है, कौन-कौन से आयोग की स्थापना की गई भारत में, जब नई गवर्नमेंट बनी तो उसने क्या किया शिक्षा के लिए। ठीक है, कौन-कौन से आयोग बने, कौन-कौन सी घोषणाएं हुई, ठीक है, कौन-कौन से अनुच्छेदों में परिवर्तन हुआ, ये सारी चीज़ें हम अब पढ़ेंगे। ठीक है, 1947 में भारत की स्वतंत्रता के बाद सरकार ने शैक्षिक चुनौतियों का समाधान करने के लिए विभिन्न शिक्षा आयोगों की स्थापना की। ठीक है, तो शिक्षा के लिए कई आयोगों की स्थापना की गई थी ताकि शिक्षा में सुधार किया जा सके। सबने अपनी अपनी सिफारिशें की कि ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए हमने विभिन्न आयोग बनाए और उनकी बातों को सुना और भारत में शिक्षा प्रणाली में सुधार के लिए व्यापक नीतियों की सिफारिश की। पंचवर्षीय योजनाओं के तहत शिक्षा का विकास। 1950 में भारत सरकार ने शिक्षा सहित जीवन के विभिन्न पहलुओं के विकास के लिए पंचवर्षीय योजनाएं तैयार करने की योजना के लिए योजना आयोग की नियुक्ति की। ठीक है, कहने का मतलब है आपको पता कि योजना आयोग का गठन कब हुआ था, तो 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था। और क्यों किया गया था, तो पंचवर्षीय योजनाओं के लिए। ठीक है, आपको पता कि अगर हम किसी चीज़ का लक्ष्य बना लेते हैं तो हम उसे जल्दी पा सकते हैं। ठीक है, क्योंकि हमारा फोकस सिर्फ उसी पर होता है। तो योजना आयोग का गठन इसलिए किया गया था क्योंकि 5 वर्ष के लिए हम कुछ ना कुछ योजनाएं बनाते थे और उनको पूरा करने की कोशिश करते थे। तो ये योजनाएँ, योजना आयोग क्या करता था कि पाँच, जो आने वाले 5 साल हैं उसके लिए गवर्नमेंट के लिए कुछ लक्ष्य निर्धारित किए जाते थे कि गवर्नमेंट को ये लक्ष्य पूरे करने 5 साल के अंतर्गत कर लेते थे तो वो सफल कहलाती थी योजना, नहीं कर पाते थे तो वो असफल कहलाती थी। ठीक है, तो अभी तक पा-, 12 पंचवर्षीय योजनाएं आई हैं, उनके बारे में अगर आपको बाद में पढ़ने, पढ़ने को मिलेगा अगर किसी एग्जाम की तैयारी करेंगे आप तो ऐसे करके 12 आई थी। तो इसमें भी शिक्षा के लिए कुछ चीज़ें रखी गई कि शिक्षा का विकास हमें कहाँ तक करना है, किसी योजना में क्या किया गया शिक्षा के लिए, तो ये सारी चीज़ें थी इसमें। अब ये जो योजना आयोग बनाया गया तो इसने कुछ शिक्षा के लिए जो अपने लक्ष्य निर्धारित किए उनके बारे में देख लेते हैं। तो पहला था निरक्षरता मिटाने के लिए। ठीक है, मतलब जो कम लोग पढ़े लिखे हैं उनके लिए नई नई योजनाएं बनाना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग शिक्षित हो सकें। दूसरा था सार्वभौमिक प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए, मतलब सभी लोगों को प्रारंभिक शिक्षा प्रदान की जा सके। ठीक है, प्राइमरी लेवल पर जो शिक्षा है सभी को प्रदान की जा सके, इसके लिए योजनाएं बनाई गई। देश के हर जिले में उच्च गुणवत्ता वाली शिक्षा के लिए सुविधाएँ प्रदान करना। ठीक है, फिर है व्यवसाय को और कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम स्थापित करने के लिए। ठीक है, व्यवसाय के लिए कौशल प्रशिक्षण कार्यक्रम स्थापित किए जाएँ, ठीक है, ताकि व्यवसाय में क्रांति आ सके। और तो शिक्षा के सभी चरणों का आधुनिकीकरण करने के लिए। ठीक है, अभी तक जो शिक्षा चल रही थी काफ़ी पिछड़े टाइम की चल रही थी। ठीक है, उसमें नए नए सुधार करने के लिए कि किसमें क्या क्या चेंज किया जा सकता है, तो ये सारी चीज़ें करने के लिए इनके कुछ लक्ष्य बनाए थे उन्होंने। फिर है कि 1948 में भारतीय केंद्रीय सलाहकार बोर्ड ने 2 आयोगों का गठन करने का निर्णय लिया।
एक विश्वविद्यालय शिक्षा के लिए और दूसरा माध्यमिक शिक्षा के लिए। ठीक है, तो 1948 में क्या हुआ, जो भारतीय केंद्रीय सलाहकार बोर्ड था इसने दो आयोगों का गठन किया। पहला जो था वो था विश्वविद्यालय शिक्षा के लिए बनाया गया आयोग और दूसरा जो था वो माध्यमिक शिक्षा के लिए आयोग बनाया गया। ठीक है, दो शिक्षा आयोग बनाए गए थे। तो विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग 1948 में आया था। ठीक है, और इसे किस नाम से जानते हैं, तो इसे राधाकृष्णन आयोग के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसके जो अध्यक्ष थे वो डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे, जो कि उस समय के उपराष्ट्रपति भी थे। ठीक है, हमारे पहले उपराष्ट्रपति कौन थे, तो एस राधाकृष्णन थे और इन्हीं को इसका अध्यक्ष बनाया गया था। जब ये राधाकृष्णन आयोग आया, ये बनाया गया, तो इन्होंने कुछ सिफारिशें की शिक्षा को लेकर। ठीक है, अब उन सिफारिशों को पढ़ लेते हैं कि कौन-कौन से इन्होंने सुझाव दिए थे अपने शिक्षा में परिवर्तन लाने के लिए। ठीक है, तो पहला था कि विश्वविद्यालयों में परीक्षा के दिनों के अतिरिक्त कम से कम वर्ष में 180 दिनों तक पढ़ाई होनी चाहिए। ठीक है, तो इन्होंने पहला सुझाव ये दिया कि जितने भी विश्वविद्यालय हैं कि परीक्षा के जो दिन हैं उन्हें छोड़ दिया जाए, उसके अलावा कम से कम 180 दिन पढ़ाई होनी चाहिए, ठीक है, विश्वविद्यालयों में। दूसरा था कि समान शिक्षा के अतिरिक्त व्यावसायिक शिक्षा पर भी बल दिया जाना चाहिए। ठीक है, सामान्य शिक्षा जो दी जा रही है वो तो दी जाए, साथ ही साथ हमें व्यावसायिक शिक्षा पर भी बल देना चाहिए। तीसरा है प्रशासनिक सेवाओं के लिए स्नातक की उपाधि आवश्यक हो। ठीक है, कि अगर हमें प्रशासनिक सेवाओं में जाना है तो उसके लिए स्नातक की उपाधि आवश्यक हो। ठीक है, स्नातक सभी ने किया हो, ग्रेजुएशन किया हो सभी ने। फिर है कि सभी विश्वविद्यालयों के स्तर एक समान हो, कि जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनके जो स्तर हैं वो समान रखे जाएँ। ठीक है, कोई ऊपर नीचे ना रखा जाए। फिर है शिक्षा को समवर्ती सूची में रखा जाए। उस समय जब शिक्षा थी वो राज्य सूची में थी, उसके बाद इसे समवर्ती सूची में डाल दिया गया। ठीक है, दोनों लोग इस पर कानून बना सकते थे, राज्य और केंद्र दोनों। फिर है कि मातृभाषा या आधुनिक भारतीय भाषाओं की शिक्षा को बढ़ावा दिया जाए, मतलब जो भारत की भाषाएं हैं उन्हें हमें ज़्यादा बढ़ावा देना है। फिर है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग बनाए जो विश्वविद्यालयों का मार्गदर्शन करे। ठीक है, एक अनुदान आयोग बनाना है विश्वविद्यालय से, जो कि जितने भी विश्वविद्यालय हैं उनका मार्गदर्शन कर सके। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट आयोग आया वो आया माध्यमिक शिक्षा आयोग। ठीक है, तो भारत सरकार ने 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को डॉक्टर लक्ष्मण स्वामी मुदालियर की अध्यक्षता में माध्यमिक शिक्षा आयोग की स्थापना की। उन्हीं के नाम पर इसे मुदालियर आयोग कहा गया। तो याद रखना कि माध्यमिक शिक्षा आयोग को किस नाम से जाना जाता है, तो मुदालियर, मुदालियर आयोग के नाम से इसे जाना जाता है। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई, तो 23 सितंबर उन्नीस सौ बावन को हुई। दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है। आयोग ने पाठ्यचर्या में विविधता लाने, एक मध्यवर्ती स्तर जोड़ने, त्रिस्तरीय स्नातक पाठ्यक्रम शुरू करने इत्यादि की सिफारिश की। माध्यमिक शिक्षा आयोग की संतुतियाँ। ठीक है, हम देख लेते हैं कि इन्होंने क्या-क्या सिफारिश की थी माध्यमिक शिक्षा आयोग की। तो पहला था कि 4 या 5 वर्ष की प्राइमरी शिक्षा। ठीक है, इन्होंने कहा जो प्राथमिक शिक्षा है वो कम से कम 4 या 5 वर्ष की होनी चाहिए। ठीक है, जो प्राइमरी शिक्षा दी जाती है। फिर इन्होंने कहा कि सेकेंडरी शिक्षा जो होती है उसके 2 भाग होने चाहिए। तीसरा कहा कि वस्तुनिष्ठ परीक्षण पद्धति को अपनाया जाए, जो एमसीक्यू वाली पद्धति है वो इन्हीं ने सिफारिश की थी कि इसे अपनाया जाए। ठीक है, नेक्स्ट है कि संख्यात्मक अंक देने के बजाय सांकेतिक अंक दिया जाए। ठीक है, ग्रेडिंग सिस्टम की भी पहल इन्होंने ही की थी। ठीक है, इसकी भी सिफारिश की। फिर कहा कि उच्च तथा उच्चतर माध्यमिक स्तर की शिक्षा के पाठ्यक्रम में एक मूल विषय रहे जो अनिवार्य रहे, जैसे कि गणित है, सामान्य ज्ञान है, कला है, संगीत, मतलब कोई ना कोई सब्जेक्ट ऐसा रहे जो अनिवार्य कर दिया जाए। ठीक है, सभी के लिए।
ठीक है, तो इन सब्जेक्ट में क्या क्या है, तो गणित है, सामान्य ज्ञान है, कला है, संगीत। ठीक है, कोई एक सब्जेक्ट इसमें से अनिवार्य होना चाहिए सभी के लिए। तो ये माध्यमिक शिक्षा की सिफारिशें थी जो मुदालियर आयोग ने की थी। ठीक है, तो इन्हें भी अच्छे से याद रखना, पूछा जाता है क्वेश्चन, काफ़ी इंपॉर्टेंट आयोग है ये भी। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमारा जो आयोग है वो है कोठारी आयोग। सन 1964 में भारत की केंद्रीय सरकार ने दौलत डॉक्टर दौलत कोठारी की अध्यक्षता में स्कूली शिक्षा प्रणाली को नया आकार व नई दिशा देने के उद्देश्य से एक नया आयोग का गठन किया। ठीक है, कब किया गठन? तो 1964 में किया था केंद्रीय सरकार ने, जो भारत की केंद्रीय सरकार थी उसने डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी की अध्यक्षता में स्कूली शिक्षा प्रणाली को नया आकार पर नई दिशा देने के उद्देश्य से एक आयोग का गठन किया। इसे कोठारी आयोग कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि दौलत सिंह कोठारी इसके अध्यक्ष थे। ठीक है, जो दौलत सिंह कोठारी थे वो इसके अध्यक्ष थे, इसलिए इसे कोठारी आयोग के नाम से भी जाना जाता है। कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ से छियासठ या राष्ट्रीय शिक्षा आयोग, इसे राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के नाम से भी जानते हैं, ये भी चीज़ याद रखना। कोठारी आयोग को राष्ट्रीय शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। भारत का ऐसा पहला शिक्षा आयोग था जिसने अपनी रिपोर्ट में सामाजिक बदलावों को ध्यान में रखते हुए कुछ ठोस सुझाव दिए। ठीक है, इन्होंने अच्छे से अध्ययन किया था चीज़ों का, क्योंकि इससे पहले जितने भी आयोग बने थे उन्होंने सामाजिक जो बदलाव हो सकते हैं उसे ध्यान में रखकर सुझाव नहीं दिए थे, लेकिन इस आयोग ने क्या किया था, जो सामाजिक बदलाव हो सकते थे उन्हें ध्यान में रखते हुए सुझाव दिए थे अपने। कोठारी आयोग ने 29 जून 1966 को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इसमें कुल 23 संस्तुतियाँ थी, मतलब 23 सिफारिशें उन्होंने की। ठीक है, और रिपोर्ट कब दी थी? तो 29 जून 1966 को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। क्या क्या चीज़ें थी इसमें वो देख लेते हैं कि विज्ञान की शिक्षा को विद्यालय पाठ्यक्रम का अनिवार्य अंग बनाया जाए। ठीक है, इससे पहले जो विज्ञान था वो अनिवार्य नहीं था, लेकिन इसमें कहा गया कि जो शिक्षा है, विद्यालय शिक्षा, उसमें विज्ञान की शिक्षा को पाठ्यक्रम का अनिवार्य अंग बनाया जाए। दूसरा था कि 11 वर्ष की आयु तक सभी बच्चों को अनिवार्य तथा निःशुल्क शिक्षा दी जाए। ठीक है, जितने भी 11 वर्ष तक के बच्चे हैं उन्हें अनिवार्य रूप से निःशुल्क शिक्षा दी जाए। फिर है कि माध्यमिक शिक्षा के स्कूल 25% व्यावसायिक शिक्षा के व्यावसायिक शिक्षा के स्कूल में बदला जाए। ठीक है, जो भी माध्यमिक शिक्षा के आयोग हैं उनमें से जो 25% स्कूल हैं उन्हें व्यावसायिक शिक्षा के स्कूल में बदल दिया जाए। ठीक है, जहाँ पे व्यावसायिक शिक्षा भी दी जाए। फिर है कि प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दी जाए, माध्यमिक स्तर पर स्थानीय भाषा में शिक्षा दी जाए। उन्होंने कहा कि जितनी भी प्राथमिक शिक्षा दी जा रही है बच्चों को वो मातृभाषा में दी जाए। ठीक है, ये बहुत बड़ा मतलब इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, इसे याद रखना कि किसने सबसे पहले कहा था कि प्राथमिक शिक्षा को मातृभाषा में दिया जाए। तो प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में दी जाए तथा माध्यमिक स्तर की जो शिक्षा है उसे स्थानीय भाषा में दिया जाए। फिर उन्होंने कहा क्या कि ten plus two plus three के पैटर्न को पूरे देश में लागू किया जाए। ठीक है, मतलब पहले टेंथ क्लास तक, उसके बाद फिर सेकेंड और फिर 3 साल की जो आपकी स्नातक होती है, इस पैटर्न को पूरे देश में लागू किया जाए। सबसे पहले किसने कहा था? तो आपका कोठारी आयोग ने दिया था। ठीक है, इसका सुझाव याद रखिएगा इसे। इन्होंने कहा कि स्नातक की जो शिक्षा है वो 3 वर्ष की होनी चाहिए, मतलब जो ग्रेजुएशन होता है वो 3 साल का होना चाहिए। परास्नातक मतलब कि पोस्ट ग्रेजुएशन की बात की गई है कि वो 2 से 3 वर्ष की होनी चाहिए। ठीक है, या तो 2 साल की हो या 3 साल की हो। फिर है कि अनुदान शिक्षा, जिसे पी एच डी हम कह सकते हैं, अनुसंधान शिक्षा दो या तीन वर्ष की होनी चाहिए। फिर है कि शिक्षक की आर्थिक, सामाजिक तथा व्यावसायिक स्थिति सुधारने की सिफारिशें की। ठीक है, जो टीचर है उसकी आर्थिक स्थिति, सामाजिक और व्यावसायिक स्थिति को सुधारने की सिफारिश की गई। और कहा कि कोठारी आयोग ने कॉमन स्कूल सिस्टम लागू करने की सिफारिश की। इसके अंतर्गत सभी वर्गों के लोगों को समान शिक्षा प्रदान होनी चाहिए। मतलब इन्होंने कहा कि कॉमन स्कूल सिस्टम चलाया जाए जिसमें सभी वर्ग के, कोई भी वर्ग हो, उसके जो लोग हैं उन्हें समान रूप से शिक्षा दी जाए। ठीक है, और समान शिक्षा दी जाए। ऐसा नहीं है कि कोई उच्च वर्ग का है तो उसे ज़्यादा अच्छी शिक्षा दी जा रही है, निम्न वर्ग का है कि उसके लिए अलग शिक्षा है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉमन सिस्टम स्कूल चलाया, ठीक है, कॉमन स्कूल सिस्टम। हमने तीन आयोग अभी तक पढ़ लिए, ठीक है। पहला था कोठा, सबसे पहला था आपका राधाकृष्णन आयोग, उसके बाद मुदालियर आयोग माध्यमिक शिक्षा का था, उसके बाद आया हमारा कोठारी आयोग, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ, ठीक है। ये देख लेते हैं कैसे आई। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ कोठारी आयोग की रिपोर्ट पर आधारित थी, जिसे नौ पृष्ठों में प्रस्तुत किया गया, जिसमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ के मूल तत्व निम्न प्रकार से हैं, ठीक है। तो हम देख लेते हैं राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो उन्नीस सौ अड़सठ में आई थी, ये कोठारी आयोग की जो रिपोर्ट थी, ठीक है, उन्होंने जो रिपोर्ट सौंपी थी उन्नीस सौ छियासठ में, उसके आधार पर ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई थी, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें थी। पहला है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ में शिक्षा को राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित किया गया, ठीक है। इसे क्या किया गया, राष्ट्रीय महत्व का विषय घोषित कर दिया गया उन्नीस सौ अड़सठ में, और माना गया कि शिक्षा द्वारा ही लोकतंत्र को अधिक मजबूत बनाया जा सकता है, ठीक है। ये चीज़ मानी गई कि अगर हमें लोकतंत्र को मजबूत बनाना है तो हमें शिक्षा के द्वारा ही हम उसे लोकतंत्र को मजबूत बना सकते हैं। दूसरा है कि शिक्षा के बल पर ही स्वतंत्रता, समानता, न्याय, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष जैसे मूल्यों का विकास किया जा सकता है, ठीक है। ये माना गया कि स्वतंत्रता, समानता, न्याय, समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष जैसे मूल्यों का विकास शिक्षा के दम पर ही किया जा सकता है, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट याद रखना। फिर तीसरा इन्होंने जो सिफारिश की है उसमें देख लेते हैं क्या क्या था कि केंद्रीय बजट जो होना चाहिए उसका छः परसेंट शिक्षा पर व्यय होना चाहिए। मतलब जो भी जीडीपी वगैरह होता है उसका छः परसेंट हमें शिक्षा पर व्यय करना है। ये एक तरीके का एक लक्ष्य रख दिया कि हमें छः परसेंट करना ही करना है शिक्षा पर व्यय। फिर है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ के अंतर्गत राष्ट्र के सभी बच्चों को जाति, धर्म, लिंग, स्थान आदि किसी भी आधार पर भेदभाव किए बिना शिक्षा के समुचित और समान अवसर प्रदान किए जाएंगे, ठीक है। किसी भी तरीके से किसी भी बच्चे के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा और उन्हें समान रूप से शिक्षा के अवसर प्रदान किए जाएंगे। फिर है कि छात्रों के लिए खेलकूद की उत्तम व्यवस्था की जाएगी, ठीक है। अभी तक खेलकूद पर हमने इतना ध्यान नहीं दिया था, लेकिन इन्होंने इसमें रखा कि खेलकूद की भी हमें उत्तम व्यवस्था करनी है। शिक्षकों के स्तर तथा शिक्षण प्रशिक्षण में सुधार करना है, जो टीचर्स हैं उनके जो ट्रेनिंग वगैरह है वो भी अच्छे तरीके से करनी है हमें। फिर है कि परीक्षा प्रणाली में सुधार किया जाए, जो भी परीक्षा प्रणाली अभी तक हो रही थी उसमें सुधार की ज़रूरत है। फिर कहा कि विज्ञान शिक्षा एवं वैज्ञानिक अनुसंधान पर ध्यान देना है, ठीक है। जो भी विज्ञान जो रिसर्च वगैरह जो होती है, ठीक है, वैज्ञानिक रिसर्च वगैरह जो होती है उस पर भी ध्यान देना है, उस पर भी सही तरीके से रुपए वगैरह खर्च करना है। तो यहाँ पर खत्म होता है आपका राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ। नेक्स्ट वीडियो में हम राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी की बात करेंगे, उन्नीस सौ बानवे की बात करेंगे और कौन कौन सी नई शिक्षा नीति आई है उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।
तैयारी करते चलिए अच्छे से और नोट्स बनाते चलिए। यही सारे टॉपिक हम सेकंड बुक में भी पढ़ेंगे, वहाँ पे हमें चीज़ों को अच्छे से पढ़ना है और डीपली पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, ठीक है, बस आराम से पढ़ लीजिएगा ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाए इन चीज़ों के बारे में। तो टेंशन ना लें, सारी चीज़ें बहुत आराम से हो जाएंगी, ठीक है, इतने डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। ईजी टॉपिक हैं, आपको अभी हार्ड लग रहे होंगे लेकिन आप दो तीन बार पढ़ेंगे तो ये चीज़ें सारी समझ में आ जाएंगी आपको, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video.